नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका StudyIQ PCS में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों दो बज चुके हैं, दो बजे हमारा सेशन रहता है modern history का, और modern history के हम थाउजेंड क्वेश्चंस की ये सीरीज लगा रहे थे और हमारे थाउजेंड क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। चालीस सेट टोटल हमने इसके लगाए हैं और अब इसके अंदर हम आपको दस बोनस और सेट यहाँ पर लगाएंगे। तो दस बोनस सेट हैं, यानी कि टोटल फिफ्टी सेट हम यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो सेशन से बने रहेंगे दोस्तों। सेशन की शुरुआत हो चुकी है। दो बजे का हमारा ये सेशन रहता है जिसके अंदर दस बोनस सेट हम लगा रहे हैं। किसके? modern history के एमसीक्यू के। तो जैसा कि सब लोग जानते हैं, यूपीएससी और यूपीपीसीएस की जो भी दोस्त एक साथ तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए ऑलरेडी कोर्स लॉन्च हो चुका है StudyIQ PCS पर, जिसके अंदर आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा Prelims और मेंस दोनों ही स्टेजेस के लिए। और साथ ही में आपको कोर्सेज मिलेंगे जिसके अंदर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट सीरीज के एक्सेस मिलेंगे, साथ ही में क्रैश कोर्स के भी, यानी कि कंप्लीट कोर्स है ये, आपको और कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यूपीपीसीएस की तैयारी करने वाले दोस्तों के लिए भी कोर्स है और डिस्काउंटेड प्राइस में लेने के लिए कोड याद रखेंगे। और जैसा कि जानते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम होता है यूपीपीसीएस का, यूपीएससी के पैटर्न पर ही आप देखेंगे यूपीपीसीएस का एग्जाम होता है, लेकिन उसमें कुछ उत्तर प्रदेश स्पेसिफिक चीज़ें भी आती हैं। तो एक पच्चीस टेस्ट की टोटल एक टेस्ट सीरीज बनाई गई है जिसका नाम है पार्थ। ये पार्थ टेस्ट सीरीज में आपको एनसीईआरटी पर आधारित क्वेश्चन मिलेंगे, PYQs पर आधारित मिलेंगे, यूपी की स्पेशल जीके मिलेगी और करंट अफेयर के बोनस टेस्ट आपको इसके अंदर दिए जाएंगे। तो डिस्काउंटेड प्राइस पर लेने के लिए दोस्तों याद रखेंगे कोड यहाँ पर दिया हुआ है। और जिस तरह से यूपीपीसीएस का एग्जाम है उसी तरह से बीपीएससी के भी कोर्सेज आपको यहाँ पर मिलेंगे। कंबाइंड कोर्स भी, कंबाइंड कोर्स भी मिलेगा यूपीएससी प्लस बीपीएससी, साथ ही में सिर्फ बीपीएससी का भी आपको कंप्लीट मेगा कोर्स देखने को मिलता है। ठीक है, तो सेशन की शुरुआत हो चुकी है दोस्तों। सेशन को शेयर करेंगे, डिस्काउंटेड प्राइस पर लेने के लिए एसके स्टेट कोड लगाएंगे। उसी तरह से जो भी लोग इनमें से किसी भी स्टेट की सिविल सर्विसेज पीएससी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट का आप Prelims का क्रैश कोर्स ले सकते हैं सेवन डबल नाइन में, और कोड याद रखेंगे एसके स्टेट। तो सेशन की शुरुआत हो चुकी है दोस्तों, सेशन शुरू करते हैं और देखते हैं आखिर पहला क्वेश्चन क्या कहता है। कहता है who among the following started the Mitra Mela association. Mitra Mela जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी हुआ करती थी, जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी हुआ करती थी, ये किसने शुरू की थी? तो आपको याद होगा दोस्तों, ऑलरेडी हम ऐसे क्वेश्चन लगा चुके हैं कि अठारह सौ निन्यानवे के अंदर, अठारह सौ निन्यानवे में स्टार्टिंग हुई थी मित्र मेला की।
जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी थी। उसी तरह से फिर 1904 में जब स्वदेशी मूवमेंट का समय चल रहा होता है तो स्वदेशी मूवमेंट के समय पर 1904 में आपको दिखेगी एक और सीक्रेट सोसाइटी अभिनव भारत। अभिनव भारत, ठीक है, अभिनव भारत। और ये दोनों ही सोसाइटीज, ये दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन किसने बनाई थी? ये बनाई थी विनायक दामोदर सावरकर, यानी कि वीर सावरकर ने, ठीक है। वीर सावरकर भी हम जिनको जानते हैं, ठीक है। अंडमान निकोबार में जो सेल्यूलर जेल थी, काला पानी की सज़ा जहां पर दी जाती थी, काला पानी की कैद जेल जिसको कहा जाता था, वहां पर सज़ा काटी थी दोनों भाइयों ने। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल और कड़ी सज़ा होती है, और वीर सावरकर ने दोनों ही ऑर्गेनाइजेशंस बनाई थी। और श्याम जी कृष्ण वर्मा को आप जानते हैं अच्छे से। श्याम जी कृष्ण वर्मा ने अब्रॉड में कहां पर, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की थी। इंडिया हाउस की, यानी कि जो भी इंडिया के लोग विदेश में जाते थे लंदन में, वो वहां पर जाके इंडिया हाउस में रुकते थे। यहाँ पर मीटिंग्स होती थी रेवोल्यूशनरीज की, और जो भी लोग विदेश से इंडिया की मूवमेंट को चला रहे थे, इंडिया हाउस यहाँ पर बना था इंडियंस के लिए श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा। और श्याम जी कृष्ण वर्मा एक वीकली निकालते थे, एक न्यूज़पेपर जिसका नाम था the Indian the Indian sociologist, ठीक है, द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट निकालते थे कौन? श्याम जी कृष्ण वर्मा। उसके बाद आप जानते हैं कि लाला हरदयाल, लाला हरदयाल जुड़े हुए हैं किससे? गदर मूवमेंट से। गदर मूवमेंट, गदर पार्टी की स्थापना होती है कब? 1913 में सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है, 1913 में सैन फ्रांसिस्को में यूएस के अंदर स्थापना होती है गदर पार्टी की। और लाला हरदयाल, सोहन सिंह बाखना, ये सब जुड़े हुए हैं किससे? लाला हरदयाल और सोहन सिंह बाखना जुड़े हुए हैं गदर पार्टी से। और जिनको न्यूज़पेपर था, वीकली था, जर्नल था गदर पार्टी का, उसका भी नाम था गदर, ठीक है। कहता है 1905 में revolutionary organisation Abhinav Bharat was organised in. Abhinav Bharat कहां पर ऑर्गेनाइज की गई थी? अब आप अच्छे से जानते हैं अभिनव भारत 1904 के अंदर ऑर्गेनाइज हुई थी, ठीक है, 1904 के अंदर बनी थी अभिनव भारत, ठीक है। ये 1904 यहाँ पर आएगा, 1904 में बनी थी अभिनव भारत। किसने बनाई थी? वीर सावरकर ने, ठीक है, वीर सावरकर ने। और कहाँ पर बनाई थी? तो दोस्तों ये बनाई थी महाराष्ट्र के नासिक में, ठीक है, महाराष्ट्र के नासिक में बनाई थी अभिनव भारत की सोसाइटी। कहता है which of the following statements is are true about V D Savarkar, यानी कि विनायक दामोदर सावरकर या फिर वीर सावरकर के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है? He established a revolutionary organisation called Abhinav Bharat, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। कहता है he wrote a biography of Mazzini to inspire Indian nationalist. Mazzini कौन है दोस्तों? मजीनी और गैरीबाल्डी, गैरीबॉल्डी। मजीनी और गैरीबॉल्डी वो दो Italian Italian nationalist Italian nationalist leader थे जिन्होंने इटली का जिन्होंने इटली के यूनिफिकेशन में और इटली के अंदर इटली के अंदर राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया, इटली में राष्ट्रवाद को प्रमोट किया, आगे बढ़ाया, वो थे मजीनी और गैरीबॉल्डी, ठीक है। तो मजीनी की बायोग्राफी इन्होंने लिखी थी, किन्होंने? विनायक दामोदर सावरकर ने। He wrote a book titled India's War of Independence अठारह सौ सत्तावन। इंडिया की जो वॉर थी अठारह सौ सत्तावन की, उसके ऊपर किताब लिखी थी और इसे इंडिया की पहली आज़ादी की लड़ाई बताया था किन्होंने? वीर सावरकर ने, ठीक है। ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। He jumped off moving the ship to escape Britain captivity, ठीक है। चलिए, तो ये दरअसल इन्होंने एक जहाज से जंप लगाई थी, ब्रिटिश जहाज से, पानी के जहाज से। फ्रांस में जब वो जहाज रुका था तो उन्होंने वहां से जंप लगाई, एस्केप करने की कोशिश की और एस्केप कर भी गए थे। हालांकि जो फ्रेंच अथॉरिटीज़ थी उन्होंने फिर वापस से इनको ब्रिटिश लोगों के हवाले कर दिया था, ठीक है। तो इसकी चारों ही स्टेटमेंट एकदम सही है, ठीक है, चारों ही स्टेटमेंट एकदम सही है। कहता है इन विच ईयर डिड, कौन से साल में हेडगेवार एस्टेब्लिश दी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। आप जानते हैं आरएसएस को, जो कि कल्चरल सोशियो कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में और इंडिया में नेशनलिज्म के लिए काम करती है। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 में हुई थी और इसकी शुरुआत की थी, स्थापना की थी डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार ने, ठीक है। डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जी ने इसकी स्थापना की थी नागपुर में, महाराष्ट्र में। और इसलिए आप देखेंगे महाराष्ट्र के नागपुर में आपको आरएसएस का जो हेडक्वार्टर है वो भी आपको दिखता है। जो मेन संगठन का जो मेन आपको कार्यालय ऑफिस जो दिखेगा, हेडक्वार्टर, वो दिखेगा नागपुर में, महाराष्ट्र में। Yugantar party was led by, Yugantar party को कौन लीड कर रहे थे, ठीक है, युगांतर पार्टी को कौन लीड कर रहे थे, ठीक है। तो दोस्तों ये सब है ना, ये सब थी सीक्रेट सोसाइटीज, यानी कि ये सोसाइटीज उस समय रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज यंग लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी, उनको विदेशी लोग क्या गलत कर रहे हैं इंडिया के सामने ये सिखाती थी। साथ में नेशनलिस्ट जो आइडियोलॉजी है लोगों को, खासतौर पर यूथ को, उनको नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी बताई जाती थी और ब्रिटिश लोगों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए उनको एनकरेज किया जाता था। ये थी सीक्रेट सोसाइटीज उस समय काम करती थी। मित्र मेला, अभिनव भारत हमने पढ़ा। उसी तरह से एक बहुत फेमस सोसाइटी थी, वो थी अनुशीलन, अनुशीलन समिति। अनुशीलन समिति आपको दिखेगी कब? 1902 में इसकी स्थापना होती है। कौन इसकी स्थापना करते हैं? सतीश चंद्र बसु, सतीश चंद्र बसु, ठीक है, सतीश चंद्र बसु और इनके साथ स्थापना करते हैं प्रमनाथ मित्र, ठीक है। तो सतीश चंद्र बसु और प्रमनाथ मित्र मिलके अनुशीलन समिति की स्थापना करते हैं 1902 की। बहुत इंपॉर्टेंट ये उस समय की सीक्रेट सोसाइटीज में से एक है, ठीक है। और अनुशीलन समिति के साथ ही आप देखेंगे जुड़ा हुआ था युगांतर पार्टी, ठीक है। युगांतर या फिर जुगांतर पार्टी भी जिसको कहते हैं, ये भी अनुशीलन समिति के साथ जुड़ा हुआ था और इसकी स्थापना 1906 में होती है, ठीक है। 1906 में इसकी स्थापना होती है और अरबिंदो घोष और अरबिंदो घोष और बरिंद्र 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 घोष इसकी स्थापना करते हैं, ठीक है। जुगांतर पार्टी 1906 में स्थापित होती है, अरविंदो घोष और बरिंद्र घोष इसकी स्थापना करते हैं। और जो इसके मेन लीडर्स जो उभर के सामने आते हैं, मेन लीडर्स मेन लीडर्स जो उभर कर सामने आते हैं जुगांतर पार्टी के, वो थे बरिंद्र घोष या फिर बरिन घोष, ठीक है। बरिंद्र घोष और साथ में थे बाघा बाघा जतिन, बाघा जतिन या फिर जिनका नाम था जतिंद्र नाथ मुखर्जी। जतिंद्र नाथ मुखर्जी भी एक काफी इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशनरी थे बंगाल विभाजन के समय पर और कई सारी रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस में, सीक्रेट सोसाइटीज में पार्टिसिपेट करते थे और एक इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशनरी थे जिनको बाघा जतिन भी कहा जाता था। तो मेन लीडर आपको जो दिखेंगे वो दिखेंगे, ठीक है, मेन लीडर हमें जो दिखते हैं जतिंद्र नाथ मुखर्जी, यानी कि अगर आप देखेंगे तो बाघा जतिन बोले या फिर जतिंद्र नाथ मुखर्जी, ठीक है। मेन लीडर कौन थे? बरेंद्र घोष। बरेंद्र घोष हमें यहां पर नहीं दिखता है, तो जतिंद्र नाथ मुखर्जी सही जवाब है, ठीक है। तो जुगांतर पार्टी 1906 में इसकी स्थापना होती है और ये जुड़ी हुई थी किससे? अनुशीलन समिति से, ठीक है, अनुशीलन समिति से जुड़ी हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है who was the one who established the Anushilan Samiti. Anushilan Samiti 1902 में स्थापना होती है। कौन स्थापना करते हैं? सतीश चंद्र बोस या फिर सतीश चंद्र बसु और साथ में प्रमनाथ मित्र, प्रमनाथ मित्र। तो अगर यहां पर देखेंगे तो सतीश चंद्र बोस हमें कहीं भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, लेकिन पी मित्र हमें दिखता है। कब? 1902 में एक सीक्रेट सोसाइटी अनुशीलन समिति की स्थापना होती है, ठीक है। तो इसकी स्थापना कौन करते हैं? पी मित्र।
Barendra Ghosh was associated with which of the following? Barendra Ghosh इनमें से किससे जुड़े हुए थे? ठीक है, बारीन्द्र घोष इससे इनमें से कौन सी सोसाइटी से जुड़े हुए थे? तो आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें कि जुगंतर पार्टी जो है वो जुड़ी हुई थी अनुशीलन समिति से, और अनुशीलन समिति से बारीन्द्र घोष, ये सभी लोग अनुशीलन समिति से भी जुड़े हुए थे। तो बारीन्द्र घोष अगर आप देखेंगे तो हमें दिखेगा अनुशीलन समिति से बारीन्द्र घोष जुड़े हुए थे, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है बंगाल विभाजन, यानी कि स्वदेशी, स्वदेशी मूवमेंट के दौरान ही, स्वदेशी मूवमेंट के दौरान ही एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेगी जिसका नाम है स्वदेश बंधव समिति। तो स्वदेश बंधव समिति 1905 में इसकी स्थापना हुई थी। 1905 में स्वदेश बंधव समिति की स्थापना हुई थी और किसने करी थी? ये करी थी अश्विनी कुमार दत्त, ठीक है, अश्विनी कुमार दत्त या फिर ए के दत्त और अश्विनी कुमार दत्त ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। ए के दत्त या फिर अश्विनी कुमार दत्त ने स्थापना की थी किसकी? स्वदेश बंधव समिति की, ठीक है, याद रखेंगे इसको। आगे बढ़ते हैं, कहता है when was the epithet of Lokmanya given to Bal Gangadhar Tilak, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक को आप जानते हैं कि उनको टाइटल दिया हुआ था लोकमान्य का, इसीलिए कहते थे लोकमान्य तिलक। जिस तरह से आप देखेंगे सी आर दास को देशबंधु कहते थे, तो देशबंधु सी आर दास, उसी तरह से लोकमान्य तिलक कहा जाता था किनको? बाल गंगाधर तिलक को। और कहता है, कहता है कि क्यों इनको ये टाइटल दिया गया था? तो अठारह सौ सत्तानवे में, अठारह सौ सत्तानवे में चापेकर ब्रदर्स, चापेकर ब्रदर्स जो हैं, चाप, चापेकर ब्रदर्स हत्या कर देते हैं किनकी? एक लेफ्टिनेंट की। और क्योंकि चापेकर ब्रदर्स इनकी हत्या कर देते हैं क्योंकि एक लेफ्टिनेंट थे जिनका नाम था, जिनका नाम था रैंड, ठीक है, जिनका नाम था रैंड। और पूना में जो प्लेग कमेटी बनी थी, प्लेग यानी कि जो चूहों से एक महामारी फैलती है वो फैल रही थी, और एक प्लेग कमेटी बनी थी पूना के अंदर। और ये प्लेग कमेटी जो थी इसका प्रेसिडेंट इसको लीड कर रहे थे, जो रैंक थे ये इस कमेटी को लीड कर रहे थे। और इस कमेटी ने लोगों के घरों की बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इनसेंसिटिव तरीके से और धड़ल्ले से लोगों के घर में छापेमारी करी और लोगों के घर की जांच पड़ताल करी, जिसके अंदर वो लोगों को बिल्कुल भी, लोगों की सहूलियत का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रख रहे थे और लोगों को इससे बहुत ज़्यादा इनकन्वीनियंस का सामना करना पड़ा। ये जो कमेटी बनी थी और इसकी जो इन्वेस्टिगेशंस थी इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों को असुविधा का सामना करना पड़ा था। और इन्हीं सब चीज़ों को देखकर ब्रिटिश सरकार जो लोगों को कैसे ट्रीट कर रही थी, ये सब देखकर चापेकर ब्रदर्स हत्या कर देते हैं इस प्लेग कमेटी के प्रेसिडेंट की। और इसके अंदर तिलक, लोकमान्य तिलक, बाल गंगाधर तिलक का अरेस्ट होता है कि भाई ये जो पूरी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी थी, ये जो पूरी क्रांतिकारी घटना थी, इसके अंदर बाल गंगाधर तिलक भी शामिल बताए गए थे और इसी वजह से फिर इनका अरेस्ट हो जाता है। बाल गंगाधर तिलक का भी अरेस्ट कर लिया जाता है, जो 124 सेडिशन का 124 ए सेक्शन, सेक्शन ऑफ आईपीसी 124 ए जो है सेडिशन में इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और इसके विरोध में लोग सड़कों पर आ जाते हैं, काफ़ी प्रोटेस्ट करते हैं। तिलक का जब इसके अंदर गिरफ्तार होता है और तब इनको टाइटल दिया जाता है क्या, लोकमान्य तिलक, ठीक है। तो एक रेवोल्यूशनरी मूवमेंट में से जुड़े होने के कारण इन्हें टाइटल दिया गया था क्या, लोकमान्य तिलक। अगला क्वेश्चन कहता है first important adventure of the revolutionaries of the freedom movement was the place of Barra dacoity, ठीक है। यानी कि बर्रा जो लूट हुई थी ये पहली रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी देखी गई थी और ये कहता है कि ये कहाँ पर हुई थी, ठीक है। तो बर्रा डकैती 1908 के अंदर हुई थी, ठीक है। बर्रा डकैती 1908 के अंदर देखी गई थी और किसने की थी, ये की थी पुलिन बिहारी दास ने, ठीक है, पुलिन बिहारी दास ने। तो याद रखेंगे बर्रा डकैती से कौन जुड़ा हुआ है, पुलिन बिहारी दास, ठीक है। तो पुलिन बिहारी दास बर्रा डकैती से जुड़े हुए हैं, जो कि एक रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी थी। और इसके अंदर आप देखेंगे जो लूटपाट की गई थी वो जमींदारों के घर पे अटैक करके लूट की गई थी और जमींदारों पर अटैक किया गया था कहां पर, ईस्ट बंगाल में। कहां पर, ईस्ट बंगाल में। तो याद रखेंगे पुलिन बिहारी दास को बर्रा डकैती से जुड़े हुए हैं। 1908 में बर्रा डकैती हुई थी। कहता है who among the following intelligently defeated Arvind Ghosh in the defended who, किन्होंने अरविंद घोष को अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस के अंदर डिफेंड किया था, ठीक है। अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस के अंदर अरविंद घोष को किन्होंने डिफेंड किया था, ठीक है। तो ये घटना है 1908 की। अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस आपको 1908 में देखने को मिलेगा, जिसके अंदर अरविंद घोष को और उनके भाई बरिंद घोष को, ठीक है, अरविंदो घोष को और उनके भाई बरिंद घोष को और साथ में उनके साथ और भी कम से कम सत्रह लोगों को, सत्रह लोगों को इलीगल तरीके से, यानी कि।
इलीगल तरीके से उनको आर्म्स यानी कि हथियार रखने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया था। इलीगल तरीके से गिरफ्तार, इलीगल तरीके से हथियार रखने की वजह से गिरफ्तार किया गया था लगभग सत्रह लोगों को, साथ में अरविंद घोष और बरिंद घोष को, ठीक है। और अरविंद घोष को यहाँ पर रिलीज करवा दिया गया, अरविंद घोष को बाइज्जत बरी कर दिया गया था और उनके जो वकील थे वो थे चित्तरंजन दास, यानी कि Deshbandhu C R Das. C R Das defend कर रहे थे किनको? अरविंदो घोष को, और इनको बाइज्जत बरी कर दिया जाता है क्योंकि इनके खिलाफ जो सबूत थे वो नहीं मिलते हैं। तो सबूत ना होने की वजह से, प्रॉपर पुख्ता सबूत ना होने की वजह से इनको अक्विटल दे दिया जाता है, यानी कि बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। और इनको डिफेंड, वकालत इनकी तरफ से कर रहे थे, इनके वकील थे अरविंद घोष के कौन? चित्तरंजन दास, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है, और याद रखेंगे ये जो अलीपुर कॉन्स्पिरेसी कोर्स है, आ, केस है, ये अलीपुर अलीपुर सेशन कोर्ट जो है ये कहाँ पर है? अलीपुर सेशन कोर्ट ने इनको बरी किया था। ये कोर्ट है कैलकटा में, ठीक है, कैलकटा का ये कोर्ट है, कैलकटा का अलीपुर सेशन कोर्ट ने इनको बरी किया था। अगला क्वेश्चन कहता है in which year Hindustan Republican Association was established. I hope आप सबको पता होगा, कई बार हम इस क्वेश्चन को लगा चुके हैं और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, आप जानते हैं ये 1922 में, आपको पता होगा दोस्तों कि 1920 में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत होती है और 1922 में चौरी चौरा चौरी चौरा का जब कांड होता है, चौरी चौरा इंसिडेंट होता है, वहां पर आप देखेंगे कि गांधी जी, क्योंकि वायलेंस होता है चौरी चौरा में लार्ज स्केल पर, पुलिस स्टेशन में आग लगा दी जाती है, कई पुलिस वाले मारे जाते हैं और कई सारे जो इंडियन रेवोल्यूशनरी थे, जो इंडिया के लोग थे धरना दे रहे थे, वो भी मारे जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे चौरी चौरा में इंसिडेंट के बाद Gandhi ji non cooperation movement को वापस ले लेते हैं और इस वजह से कई लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं और कई लोग इस चीज़, गांधी जी के इस फैसले को बिल्कुल भी अप्रूव नहीं करते और इस फैसले को इस फैसले की निंदा करते हैं। और इस वजह से आप देखेंगे क्योंकि लोगों की उम्मीदें बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई थी 1920 के नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से, इसीलिए हताश होकर और कई लोग फिर रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ शुरू कर देते हैं। तो सेकंड फेज शुरू हो जाता है रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ का और यहाँ पर आपको फिर से ऑर्गेनाइजेशन बनती हुई दिखेंगी। 1924 में बनती है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसका एम होता है कि इंडिया के अंदर भी रेवोल्यूशन लाई जाए और इंडिया को एक यूनाइटेड स्टेट की तरह अलग अलग राज्यों का एक संघ ग्रुप बनाकर एक कंट्री बनाई जाए। तो 1924 में जो ये ऑर्गेनाइजेशन बनती है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है, रिपब्लिक आपको दिख रहा होगा, तो इंडिया को रिपब्लिक ऑफ स्टेट्स बनाने की, यूनियन ऑफ स्टेट और एक रिपब्लिकन नेशन बनाने के लिए शुरुआत हुई थी रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन थी, ठीक है, 1924 में बनती है। कौन इसको फाउंड करते हैं? कौन इसको फाउंड करते हैं? तो इसको फाउंड करते हैं राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाल अशफाकुल्ला खान और चंद्रशेखर आज़ाद और राजेंद्र लहिरी। ये सभी लोग जुड़े हुए थे, होते हैं किससे? एच आर ए से। उसके बाद 1925 के अंदर, 1925 में यही ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर आपको राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान और राजेंद्र लहिरी, ये क्या करते हैं? ये काकोरी लखनऊ में, लखनऊ के पास उत्तर प्रदेश में गांव होता है, वहां पर काकोरी में ट्रेन को लूटते हैं। उस ट्रेन में हथियार होते हैं, ब्रिटिश जो फौज के हथियार होते हैं वो सभी आर्मरी होती है और वहां से उस ट्रेन की लूटपाट होती है। तो काकोरी ट्रेन लूटी जाती है, काकोरी कांड यहाँ पर होता है। और इसके अंदर आप देखेंगे राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान और राजेंद्र लहरी को, राजेंद्र लहरी को दी जाती है सजा किसकी? कैपिटल पनिशमेंट इनको दी जाती है कब? 1927 में। तो एचआरए काकोरी कांड करती है। उसके बाद इन तीनों क्रांतिकारियों को सजा दी जाती है किसकी? डेथ पनिशमेंट, डेथ पेनल्टी दी जाती है 1927 के अंदर। फिर 1928 के अंदर, फिर 1928 के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर चंद्रशेखर आज़ाद इसको लीड कर रहे होते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन को, और फिर इसका नाम बदल के कर दिया जाता है H S R A, Hindustan Socialist Republican Association, ठीक है। चंद्रशेखर आज़ाद इसकी शुरुआत करते हैं, चंद्रशेखर आज़ाद, और साथ में इनके को फाउंडर जो होते हैं, साथ में जो जुड़ते हैं, फाउंडिंग मेंबर जो इनके होते हैं वो कौन होते हैं? भगत सिंह, ठीक है। इनके साथ फाउंडिंग मेंबर कौन होते हैं? भगत सिंह। तो आप देखेंगे भगत सिंह जो है, जो H S H S R A से जुड़ते हैं और ये फाउंडिंग मेंबर होते हैं एच एस आर ए से। भगत सिंह 1924 में अगर बात करें, 1924 में जब एच आर ए की शुरुआत होती है तब भगत सिंह फाउंडिंग मेंबर नहीं होते हैं। तो एच आर ए की शुरुआत में भगत सिंह फाउंडिंग मेंबर नहीं होते हैं, बाद में जुड़ते हैं एच आर ए से। लेकिन एच एस आर ए के समय पर जब चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह इसका नाम बदलते हैं तो फाउंडिंग मेंबर होते हैं कौन? भगत सिंह, ठीक है। भगत सिंह इसके फाउंडिंग मेंबर होते हैं। और फिर 1928 में, 1928 में सॉन्डर्स की हत्या कर दी जाती है। सॉन्डर्स की हत्या कर दी जाती है किनके द्वारा? भगत सिंह के द्वारा, राजगुरु और सुखदेव के द्वारा। और उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर बॉम्ब फेंका जाता है भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा, ठीक है। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा बॉम्ब फेंका जाता है और भगत सिंह को जब फांसी की सज़ा होती है तो आप देखेंगे उनके खिलाफ दोनों आरोप होते हैं। कौन सा? एक तो सॉन्डर्स की हत्या प्लस सेंट्रल लेजिस्लेचर में बम फेंकना, ठीक है। और सॉन्डर्स की हत्या की वजह से मेन कारण था जो उनको फांसी की सज़ा दी जाती है, ठीक है। चलिए, तो कहता है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की शुरुआत कब होती है? तो 1924 में होती है। 1928 में नाम बदल दिया जाता है, सोशलिस्ट आइडियाज़ के ऊपर ऑर्गेनाइजेशन को चलाया जाता है। चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह होते हैं इसके founding member. Who among the following was not a member of Hindustan Republican Association? ठीक है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के मेंबर इनमें से कौन नहीं थे? तो आप देखेंगे कि एचआरए की जब शुरुआत होती है तो क्या भगत सिंह फाउंडिंग मेंबर थे? जी नहीं, लेकिन भगत सिंह बाद में जुड़ते हैं, ठीक है। एचआरए से भगत सिंह बाद में जुड़ जाते हैं और एचएसआरए के समय पर भी भगत सिंह पहले से ही मौजूद होते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन में। लेकिन आप देखेंगे शिव वर्मा जो हैं, शिव वर्मा शिव वर्मा जब एचएसआरए बनती है तब इनका जुड़ना होता है इस ऑर्गेनाइजेशन से, इसीलिए एचआरए के समय पर शिव वर्मा आपको मेंबर नहीं दिखेंगे। एचएसआरए के समय पर जुड़ते हैं कौन? शिव वर्मा, ठीक है। और सॉन्डर्स का जब केस होता है, सॉन्डर्स का जब केस होता है तो उसके अंदर देखेंगे भगत सिंह को, राजगुरु को, सुखदेव को फांसी की सजा सुनाई जाती है और उसमें शिव वर्मा भी होते हैं और शिव वर्मा को मिलती है लाइफ इम्प्रिजनमेंट, ठीक है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट यानी कि इनको पूरे आजीवन कारावास की सजा सुनाई जाती है, ठीक है। सॉन्डर्स के केस में तीन लोगों को, तीन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा होती है, लेकिन शिव वर्मा को होती है किसकी? लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजा। Before his execution one of the following revolutionaries refused to give, uh, refused the milk given to him and said now I will take my mother's milk, यानी कि मैं सिर्फ अब अपनी माँ का दूध पीऊंगा। ये बात किसने कही थी? और ये बात जिस जिन व्यक्ति ने, जिन क्रांतिकारी ने जब ये बात कही थी, ये तब की बात है जब उनको फांसी की सज़ा सुना दी गई थी और उनको फांसी की सज़ा होने से पहले जब उनको दूध दिया गया था तो उन्होंने पीने से मना करा और ये कहा कि मैं सिर्फ अब अपनी माँ का ही दूध पीऊँगा। और ये बात किसने कही? यानी कि वो भारत माता की बात कर रहे थे। और ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी राम प्रसाद बिस्मिल ने, ठीक है। ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी राम प्रसाद बिस्मिल ने, ठीक है। राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान और राजेंद्र लहिरी, इनको फांसी की सज़ा हुई थी। किस वजह से? क्योंकि 1925 का जो काकोरी कांड हुआ था उसकी वजह से फांसी की सज़ा हुई थी राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान और राजेंद्र लहिरी को।
Which of the following was hanged by British government in the Kakori conspiracy case? ठीक है, काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस में इनमें से किसको फांसी की सजा दी गई थी? ठीक है, तो भगत सिंह को तो सॉन्डर्स के केस में दी गई थी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा राम प्रसाद बिस्मिल। ठीक है, और चंद्रशेखर आज़ाद पकड़ में नहीं आए थे अंग्रेज़ों के, और इलाहाबाद में एक पार्क है आज़ाद पार्क, वहाँ पर उन्होंने एक पेड़ के पीछे खुद को गोली मार ली थी, लेकिन अंग्रेज़ों के हाथ नहीं आए थे चंद्रशेखर आज़ाद। और बटुकेश्वर दत्त जो हैं, बटुकेश्वर दत्त आपको जुड़े हुए मिलेंगे किससे? जो असेंबली में बॉम्ब फेंका था उससे जुड़े हुए जुड़े हुए थे बटुकेश्वर दत्त। तो राम प्रसाद बिस्मिल इसका सही जवाब है। कहता है which of the following was not related to Kakori incident. इनमें से कौन ऐसे क्रांतिकारी हैं जो कि काकोरी इंसिडेंट से नहीं जुड़े हुए हैं? ठीक है, काकोरी इंसिडेंट से कौन नहीं जुड़े हुए? तो अशफाकुल्ला खान जुड़े हुए हैं, राजेंद्र लहिरी जुड़े हुए हैं और राम प्रसाद बिस्मिल, तीनों ही जुड़े हुए हैं। सूर्य सेन ये एक इंपॉर्टेंट क्रांतिकारी थे बंगाल के नाइनटीन थर्टीज में। नाइनटीन थर्टीज में बंगाल में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्रांतिकारी थे सूर्य सेन। ये जाने जाते हैं चिट्टगोंग चिट्टगोंग आर्मरी रेड के लिए। ठीक है, चिट्टगोंग आर्मरी रेड यानी कि चिट्टगोंग में जो ब्रिटिश हथियारों की लूटपाट हुई थी उसके लिए जाने जाते हैं रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी के लिए सूर्य सेन। और इन्हों के अंडर, सूर्य सेन के अंडर कई महिलाएं भी क्रांतिकारी थी, जैसे कि बीना दास हो गई, उसके अलावा आप देखेंगे प्रीतिलता वड्डेदार हो गई। ये सभी कई महिलाएं क्रांतिकारियों को भी प्रेरित करा था किन्होंने? सूर्य सेन ने। कहते हैं who among the following was the republic was the public prosecutor in Kakori case. Public prosecutor यानी कि सरकार की तरफ से मुकदमा कौन लड़ रहा था? ठीक है, सरकार की तरफ से मुकदमा कौन लड़ रहा था काकोरी केस में? यानी कि काकोरी केस में सरकार की पैरवी इनमें से कौन कर रहे थे? तो सरकार की पैरवी जो इस समय कर रहे थे वो कर रहे थे जगत नारायण मुल्ला। ठीक है, जगत नारायण मुल्ला सरकार की तरफ से वकील बने हुए थे, सरकार की तरफ से वकील बने हुए थे कौन? जगत नारायण मुल्ला। कहता है which one of the following was not involved in the Kanpur conspiracy case 1924। ये जो 1924 की, ये जो 1924 का केस है जिसके अंदर कई सारे कम्युनिस्ट लीडर्स थे उनको एक साथ गिरफ्तार किया गया था। इसको का, इसको कानपुर इसको कानपुर बोल्शेविक कॉन्स्पिरेसी भी कहा जाता है। यानी कि ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश सरकार क्योंकि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित और सतर्क रहती थी और इसी वजह से कई सारे कम्युनिस्ट लीडर्स पे छापा मारकर उनको एक साथ गिरफ्तार किया गया था 1924 में, जिसे कानपुर कॉन्स्पिरेसी के नाम से जाना जाता है। और उन्नीस सौ उनतीस में भी सेम तरह से कम्युनिस्ट लीडर्स को एक साथ गिरफ्तार किया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा, जिसे मेरठ कॉन्स्पिरेसी, जिसे मेरठ कॉन्स्पिरेसी कहा गया था, ठीक है, जिसे मेरठ कॉन्स्पिरेसी कहा गया था। तो 1924 का ये जो कानपुर कॉन्स्पिरेसी हुई थी, इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे कि एम ए अंसारी इसमें गिरफ्तार नहीं हुए थे। 1924 में जो कानपुर कॉन्स्पिरेसी हुई थी इसके अंदर एम ए अंसारी नहीं थे। मुजफ्फर अहमद मिलेंगे, नलिनी गुप्ता मिलेंगी, शौकत उस्मानी, ठीक है, शौकत उस्मानी आपको देखने को मिलेंगे और गुलाम शौकत हुसैन मिलेंगे, रामचरण लाल शर्मा मिलेंगे और सिंगर वेलू चेतियार भी आपको देखने को मिलेंगे। तो हर लीडर का आप नाम याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट लीडर हैं उन तीन का आप नाम याद रख सकते हैं, जैसे कि नलिनी गुप्ता, मुजफ्फर अहमद और शौकत उस्मानी। इन तीन लीडर्स के अगर आप नाम याद रखेंगे तो एलिमिनेशन मेथड से भी आप ऐसे क्वेश्चन अगर आ गए तो सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा फैक्चुअल होते हैं, इसीलिए ज़्यादा ऐसे क्वेश्चंस की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। The Hindustan Socialist Republican Association S H R A, ठीक है, एस एच आर ए किनके द्वारा बनाई गई थी, ठीक है, एस एच आर ए किनके द्वारा बनाई गई थी, ठीक है, तो एस एच आर ए बनाई गई थी, आप देखेंगे चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह ही आपको दोनों ही इनमें फाउंडिंग मेंबर देखने को मिलते हैं, ठीक है, दोनों ही आपको इनके अंदर फाउंडिंग मेंबर देखने को मिलते हैं। कौन? चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह, ठीक है। और ये दिल्ली के फिरोज शाह कोटला जो ग्राउंड है उसके अंदर बनाई गई थी एस एस आर ए उन्नीस सौ अट्ठाईस में, यानी कि एच आर ए का ही एक तरह से नाम चेंज करके 1928 में एच एस आर ए कर दिया गया था। Bhagat Singh threw a bomb in central assembly. Bhagat Singh ने सेंट्रल लेजिस्लेचर के अंदर जो बॉम्ब फेंका था, जिसका मकसद ये नहीं था कि आप किसी को नुकसान पहुंचाएं, बल्कि उसका मकसद ये था कि ब्रिटिश सरकार को पता चले कि जो रिवोल्यूशनरी हैं उनकी डिमांड क्या है और रिवोल्यूशनरीज की तरफ अटेंशन जाए और सरकार जो बहरी थी उसके कानों पर बम फटे और सरकार को सुनाई दे, ये एम था रिवोल्यूशनरीज का। कहते हैं कि Bhagat Singh threw a bomb in central legislative assembly, और किसके साथ फेंका गया था? बटुकेश्वर दत्त, ठीक है, बटुकेश्वर दत्त के साथ फेंका गया था। ऑलरेडी समझ चुके हैं, बटुकेश्वर दत्त के साथ उन्नीस सौ उनतीस के अंदर ये कांड होता है, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में फेंका गया था। One of the founding leaders of the Hindustan Socialist Republican Association was, ठीक है, इनमें से कौन से आपको एक फाउंडिंग मेंबर मिलेंगे, founding leader Hindustan Socialist HSRA, जो कि एचआरए ही थी पहले, और 1928 में इसका नाम बदलकर एचएसआरए कर दिया जाता है। कौन मिलेंगे इसमें से आपको फाउंडिंग लीडर? तो वो थे भगत सिंह, ठीक है, भगत सिंह और चंद्रशेखर आज़ाद हमें दिखते हैं एचएसआरए से जुड़े हुए founding member. Who gave the slogan इनकलाब जिंदाबाद? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? ठीक है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा लिखा था वो लिखा था हसरत मोहानी ने, ठीक है, हसरत मोहानी ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा लिखा था। मौलाना हसरत मोहानी ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था, लेकिन इसको पॉपुलराइज जो किया था, इस नारे को फेमस पॉपुलराइज जो किया था वो किया था किन्होंने? सरदार भगत सिंह ने। अब हसरत मोहानी का नाम इस ऑप्शन में नहीं है, तो सरदार भगत सिंह का यहाँ पर नाम ऑप्शन सही रहेगा, ठीक है। चलिए, तो याद रखेंगे इनकलाब जिंदाबाद लिखा किसने था? वो लिखा था हसरत मोहानी ने, और इसको फेमस पॉपुलराइज किसने किया? वो किया था सरदार भगत सिंह ने। और when were the Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev hanged? Bhagat Singh, Rajguru और सुखदेव को सॉन्डर्स की हत्या के लिए फांसी की सजा सुनाई गई थी, और ये फांसी कब दी गई थी? ठीक है, तो ये फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को ये फांसी की सज़ा दी गई थी, ठीक है, फांसी की सज़ा दी गई थी भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को। Where is the memorial of Bhagat Singh located? Bhagat Singh का मेमोरियल आपको कहाँ पर, स्मारक आपको कहाँ कहाँ पर देखने को मिलेगा? सरदार भगत सिंह का स्मारक हमें देखने को मिलता है national national martyr memorial, national martyr memorial आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर? हुसैन वाला में, हुसैन वाला कहाँ पर? फिरोजपुर, फिरोजपुर पंजाब, फिरोजपुर पंजाब। और बिल्कुल पंजाब में पाकिस्तान की बॉर्डर के पास ये गांव पड़ता है, पंजाब में पाकिस्तान की बॉर्डर के पास बिल्कुल ये गांव पड़ता है। फिरोजपुर में आपको देखने को मिलेगा ये स्मारक, और यहाँ पर आपको भगत सिंह ही नहीं साथ में राजगुरु और सुखदेव का भी स्मारक देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए, कहता है which of the following revolutionaries was not hanged in the Lahore conspiracy case? तो लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस, सॉन्डर्स की जब हत्या की गई थी सॉन्डर्स की जब हत्या की गई थी तो वो लाहौर की घटना है, लाहौर की घटना है और इसी घटना को कहा गया लाहौर कॉन्स्पिरेसी, ठीक है। इसी घटना को क्या कहा गया? लाहौर कॉन्स्पिरेसी। और इस घटना पर आधारित जो केस होता है उसे लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस कहा गया, जिसके अंदर भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सज़ा सुनाई गई थी, ठीक है। तो राजगुरु, भगत सिंह, सुखदेव तीनों को ही फांसी की सज़ा हुई थी, बटुकेश्वर दत्त को इसकी सज़ा नहीं हुई थी, इसलिए सही जवाब है हमारा ए। कहता है name the first recorded Muslim to be hanged for Indian independence. इनमें से कौन से पहले मुस्लिम हैं जो रिकॉर्ड के तहत, अगर जिनका कागजों में आपको रिकॉर्ड मिलता है, ऐसे कौन से पहले मुस्लिम आपको रेवोल्यूशनरी, आपको फ्रीडम फाइटर मिलेंगे जिनको फांसी की सजा सुनाई गई थी। तो रिकॉर्डेड तौर पर अगर देखा जाए तो पहले आपको मिलेंगे अशफाक उल्लाह खान, ठीक है, अशफाक उल्लाह खान जो कि काकोरी ट्रेन कॉन्स्पिरेसी में रामप्रसाद बिस्मिल और राजेंद्र लहिरी के साथ इनको सज़ा सुनाई गई थी फांसी की। कब दी गई थी इस फांसी? 1927 के अंदर। लेकिन जो रिकॉर्डेड नहीं है, जो कागज़ों में रिकॉर्डेड रिकॉर्ड्स में दर्ज नहीं है, वो अगर ऑप्शन पूछें तो वो है मिर्ज़ा अजीजुद्दीन, ठीक है। तो इस ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का सही जवाब है सी। लेकिन मिर्ज़ा अजीजुद्दीन, मिर्ज़ा अजीजुद्दीन, मिर्ज़ा अजीजुद्दीन कौन थे? ये एक मुगल, मुगल प्रिंस थे, यानी कि मुगल शासक थे, मुगल प्रिंस थे, ठीक है। और इनको अट्ठारह सौ सत्तावन में, अट्ठारह सौ सत्तावन में जब ब्रिटिश लोगों ने वापस से आकर दिल्ली को कैप्चर किया, दिल्ली यानी कि उस समय दिल्ली का मतलब क्या था? उस समय दिल्ली का मतलब था शाह जहाना, शाहजहानाबाद। तो उस समय दिल्ली का मतलब हुआ करता था सिर्फ शाहजहानाबाद, यानी कि जो लाल किले की बाउंड्री है उसके अंदर जो एरिया है वो है दिल्ली, वो है दिल्ली। और शाहजहानाबाद जब अंग्रेजों ने कैप्चर कर लिया था तो शाहजहानाबाद के दोस्तों चौदह गेट हुआ करते थे। शाहजहानाबाद के चौदह ऐसे गेट्स हुआ करते थे, यानी कि लाल किले की जो बाउंड्री है इसके टोटल चौदह गेट्स हुआ करते थे, जिससे एंट्री मिलती थी और एंट्री एग्जिट के लिए चौदह गेट थे, जिसमें से एक गेट का नाम है दिल्ली गेट। तो आपको कई सारे, आप अगर लाल किले के आसपास के एरिया में जाएंगे दिल्ली में तो आपको देखने को मिलेगा कुछ गेट्स हैं, उनके नाम है Delhi gate, Kashmiri gate, Lahori gate, ठीक है, यानी कि और उसके अलावा आपको मिलेगा, उसके अलावा आपको आ, कोलकाता गेट मिलेगा। तो ये सारे गेट जैसे, और तुर्कमान गेट, तो ये सारे गेट्स हुआ करते थे शाहजहानाबाद के चौदह एंट्री पॉइंट्स। उनमें से एक था दिल्ली गेट, और यहाँ पर फांसी की सज़ा दी गई थी किनको? प्रिंस अजीजुद्दीन को, जो कि अजीजुद्दीन की को यहाँ पर फांसी की सज़ा दी गई थी, जो कि एक मुगल प्रिंस थे, जब अंग्रेज़ों ने वापस दिल्ली आकर अट्ठारह सौ सत्तावन में कैप्चर कर लिया था लाल किले को, दिल्ली को, ठीक है। तो ऑफ रिकॉर्ड देखा जाए तो मुगल प्रिंस मिर्ज़ा अजीजुद्दीन हैं जिनको सबसे पहले फांसी की सज़ा दी गई। बाद में अशफाक उल्ला खान, ऐसे पहले रिकॉर्डेड हमें सबूत मिलते हैं कागज़ों में कि पहले ऐसे क्रांतिकारी मुस्लिम फ्रीडम फाइटर थे जिनको फांसी की सज़ा दी गई थी। ठीक है दोस्तों, तो ये था आज का सेशन। आई होप वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट करने के लिए जुड़ेंगे इंस्टा पर, और पीडीएफ आपको रेगुलर यहाँ मिलती रहेंगी और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। तब तक अपना ख्याल रखेंगे, पढ़ते रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।